क्या कर रहा है बैं बागल कहीं के क्या जुद्ट थो है कर दो कर दो कर दो कर दो हुआ खईय झाच숫 Hey हुआvir हुआ हुआ खचसा गायख झायख घचट भॉडई खखज पी धद खब तर शड़ हुआ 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 है रुका रुका यह सब तुम किसके लिए कर रहे हो मुझे पता नहीं पर लड़कियों के उठा कर ले कराना उन्हें रास करना यह सब हमारे पुरानों में है यह सब पौराने खताओं में है चलता आ रहा है यह गलत है तो कैसे और पौरान में यह भी कहा गया है कि लड़कियों से खिलवाड किया तो भले दस्सर वाला हो या निन्यानबे भाई वाला हो सजा तो जरूर मिलती है और यही होता रहा है यह दर्म है और धर्म में ऐसा ही होता है भरी सभावे जब महराज मंत्रिगन योधाओं और रिशिमुनियों के सामने एक औरत कपड़े उतारे जा रहे थे तो इसका विरोध करें बीना बैट कर देखने वालों को तो मरना ही था भीश्म को भी लेकिन सिर्फ अश्वत्थामा ने इसका विरोध किया और सबसे विनती की और इसी वज़े से वो युद्ध के बाद भी जीवित रहा शायद यही है धर्म थोड़ा सबर करो भाबी बिल्कुल टेंशन मतलो डॉक्टर जा रहे हैं भाया भी आजाएंगे बिल्कुल टेंशन मतलो जीजु को फोन किया है वो निकल गये आव बेटा यहां मामा जी मेरे मा का आंगाई जाएंगी बेटा फिकर मत करो ठीक है नमस्ति कोई टेंशन की बात तो नहीं है ना तुम चिंता ना करो नॉर्मल डिलीवरी होगी कॉंग्रेस जी लड़की हुई है थैंक्यू डॉक्टर बहुत खोशी हुए बेटा तुमारी बेहन हुई है अंदर जा कर देको जाओ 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 कर जाओ कर जाओ कर दोदँ अब तक इतना रो रही थी ना तुम्हारे आते ही रोना बंद कर दिया अपनी बहन का हमेशा इसे ध्यान रखना पिंकी प्रामिस किल अब इंदक है यह मश्ली वारक दे ए यह कष़़ी वारक दे अबिक समय वारक दे अबस्क्राइब एक है इसको अठाके मुझे दे लूआ यह विटर दो त्यों मुझे दो लाओ कि आप साब आगे कि नमस्ते साथ कि पकड़ यह मचली बहुत जल्द आपके हाथों में होगी काम होने के बाद बाकी के पैसे मिल जाएंगे हुए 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 है रुपा इचितले जड़ी है से हो फिर भी जड़ी जड़ी नहीं है बाई, उठाले क्या हमें ये दो मचली एक साथ नहीं चाहिए अकेली मचली चाहिए सबर रखो एक चाई बोल आई एक चाई मेरे ने भी एक चाई बोल सुनी, जेरा वो देंगी क्या अकेली मेरे भी एक चाई बोल चाई बोल झाल झाल ए तु जन्दी काली लेक रहा है ठीक है हालो हां प्लेट वहां रख कर जूस पीलो अच्छा फ्लाइट आ गई क्या अबिटा फ्लाइट आ रही है जा रही है पर अपना बंदा दिखा ही नहीं दे रहा है अंटी हाँ आ गया आप रखो 15 मिट में आ जाएंगे अरे कितना टाइम लगता है सब वेट कर रहे हैं बहुरत निकल रहे है चल चल कार में बैठ चल्दी चल्दी स्टार्ट कर कार में सिर्फ तुम्ही कपड़े बदल सकते हो दिदी तो क्या करूं टाइम नहीं है अगा देखो मेरा बेटा ही गया ना कितनी कंदी हो गए उसे देखे हुए अगै अगे अगे को आप अगे अजय मांभाजी कैसे अला इसर्पर कैसा रहा कि अ वेटा आगे तो चल्व में तुम्हारी नजर रतारती हूं लोगों की नजर इसकी नजर उसकी नजर सब उतर जाये। अब देखाना कैसी रूट गई है वो। सुनिए आप लोग अपनी बात्चित बात में कीजेगा मुर्थ का समय बिदा जा रहा है जल दिया है जजमान विवाक के लिए श्रावन्त रितिया के दीन मतलब ठीक आज के ही दिन तीन महिने के बाद बहुत ही अच्छा श्यूब महुर्थ है ठीक है तो यही तह रहा ठीक ह पढ़ रहा हूं आप लोग सुनिये श्री रस्तु शुभमस्तु अविग्नमस्तु स्वस्ति श्री चंड्रमाने ना श्री विकारी नामा संबत सरे वर्शारितु श्रावन शुद्ध दश्मी के दिन सुब ठीक आठ बजे श्रीमती बेलागा कुंडी वेंकट राओ के जे तो कि अग्वेड राओ को अगिए ना शुकत लेकर को एड़न नौबर तुम्हारे है तुस्रे कोपोटी पैना ओव पेटी चेलो ओमेख दनतायवित्मै वक्रत उंडायदीमै तन्नो जंते प्रजोदयात यह वर्माला पकड़िये है पिसुर्चिने, हाथ अरे इनिके बापक्षेवा कि इन पोस्ते के बापक्षेवा हुम्म मुआ, कितने से सुंदर लग रही हु नातक मत कर। क्यों? इंगेशमेंट के दस तिन पहले आने को कहा था तस मिन पहले आते हैं क्या? अ प्लीज अक्छली अजा हुआ अरे बात तो सुनो अब शादी होने तक यही रहूँगा जा, मैं तो नहीं मालूँगी प्रॉमेस, शादी होने तक मैं यही रहूँगा, ओके? अब मुस्कुराओ ना चल ठीक है, जो मैंने घडी मंगवाई थी बुलाए क्या? लास्ट टाइम जब मैं घडी लेकर आया था, वो कहां गई? वो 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 घडी खो गई खो खो गई क्या? जिसे गिफ्ट की वैल्यू नहीं उसे दे कर क्या करेंगे? सॉरी ठीक है, रो मत, पता था तो मैं ऐसी ही रोगी तुम्हारे लिए सेम घडी लेकर आया हूँ येलो थेंक यू भैया आँ बस बस, ओके क्या हुआ? क्यों? अब तक सिग्रेट नहीं छोड़ी क्या? हरे मैंने कब की छोड़दी सिग्रेट हाँ पापा? ने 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 पास सुरो, ना बोलो ना ये, संबल के, जल जाएगा ये, संबल के, जल जाएगा वैसे, एक English poet ने कहा था The relationship with the secret is far better than the relationship with the people around you उस ने ऐसा क्यो कहा था? मुझे ता बिल्कुल समझ मही नहीं नहीं आया तो इतना ज्यादा सोच के, तेरा ब्रेंस्ट्रेन मत करा उसका मतलब ये है, कि हमारी जिंदेगे में lifelong हमारे साथ रहने वाले कुछ लोग आते हैं पर लास्ट में, हमारे साथ रहने के विंती करने पर भी वो छोड़कर चले जाते हैं और बताय भी ना आने बाले, और तुम चली जाओ अंकल जी हुए तो, तो फिर तू जाके खुल तू खुल हम दोनों मिलकर खुले क्या? बात्रूम किसका है, तू ही खुल हैपी, तू का जा रही है, इधिरा ना तू बता दे न, अगरबती चला रहे थे अरे बात्रूम में कोई अगरबती क्यो चलाएगा तरके मारे पता नहीं क्या-क्या बोल रहा हूँ अरे इस टाइम पर तू नहीं कैसे? अरे किसने देख लिया तो अच्छा नहीं होगा अरे रुख जाओ, मैं सांस नहीं ले पा रहा हूँ है ना, तुम जितने दिन नहीं थे ना, मुझे भी ऐसी लग रहा था कॉलेज में तो कितनी सारी बाते बनाते थे नहा, मैं तुम्हारे बेना एक साल भी नहीं रह पाऊंगा पांच साल, पांच साल हो गए तुम्हें एक बार भी मुझे मिलने के लिए इंडिया नहीं आये ना ओपर से मुझे एरपोर्ट पे आने के लिए भी मना कर लिए तुम्हें एरपोर्ट आऊओगी तो यही होगा यह मुझे पता था इसलिए मने मना किया और तुमने नहीं एस मे रहने के हर रोज मैंने बहुत-बहुत म्स मिस किया, समझ गई? तुम्हें एक चीज बता हूँ क्या लॉंग डिस्टन्स रिलेशन्शिप में एक मैजिक होता है दूर होने पर हर दुख पास आने के कुछ ही पलों में चला जाता है चला गया? अच्छा पैसे दीवार कुदने के आदग गई नहीं तुम्हारी अच्छा पैसे जाए कि पर आटे या आरे कियो बहुख रहे? अच्छा आखर आकर सूजाओ उर्ड़े किया हला मचा रहा है ये आ रहा हूं रुक अच्छा कियो बहुक रहे? एप एप क्या हुआ किया हुआ? चल चल सब सोगे है यार, चल अरे, क्या मस्ती कर रहा है? बैया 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 क्या हुआ? बैया, मैं तुमसे पूछ रहा हुआ मैं प्रग्नून्ठु भैया तो इसके लिए फांस ही लगा लोगी? इस बारे में शादी के तीन मेने बात बताती तो पूरी घर में त्योहर होता ना? तो मुझे एक बार फोन दो अपना, रवी के साथ बात करता हूं. रवी नहीं है भेया. मैं कुछ समझा नहीं. रवी का नहीं है भेया. तो फिर कौन प्रिया? बोलो प्रिया, माँ पापा से, तुम्हारे सास ससुर से, चाहो तो जीजु के पैरों पर गिर कर में मना लूंगा. वो कौन है बोलो प्रिया? मुझे नहीं पता पहिया. कोई बात नहीं है प्रिया मुझे बता. मैं देख लूंगा मैंने कहा न? मुझे सच में नहीं बता पहिया. तुम किसी पाटी में गई थी? वहां कुछ हुआ था क्या? कुछ भी हो प्रिया, मुझे बता. मैं कह रहा हूना कि मैं देख लूंगा? जाहे कुछ भी हो मुझे सच में नहीं पिता भीया मैं तब से पूछ रहा हूं ना बार-बार एक यही बात कह रही हो कुछ भीयो देख लूगा मैं कह रहा हूं ना एक लड़की उसकी जानकारी के बिना कैसे प्रेगनेंट हो सकती है तुम बोलो, मुझे कुछ नहीं पता, एक लड़की उसके जानकारी की बिना प्रेगननन कैसे हो सकती है, पता है? बताओ, प्रिया! इंकी प्रोमिस पहया, मुझे सच में नहीं पता कैसे हुआ ये, क्या हुआ है इतना अर्जेंटली क्यो बला है वेशन का नाम और आपका रिष्टा लिखिए हम ब्रदर लिख रहे हैं लेजब से याप यहाँ हूना सबको वही लिखके देखा है सुनो इस्क्यूज मी ब्रदर नहीं हस्बेंड लिखिये शी इस माइ वाइव सुरी सेर शुट अप जो हुआ गलत है लेकिन कर बेख्या सकते हैं इस बात को किसी को बताने के जरुवत नहीं है तुम कर जा हमें अभी आता हूं क्या है झाल आता है क्या है युप क्या है युप मुप युप क्या रो मत बिटी, रो मत क्या हुआ बिटी, रो क्यो रही हो, इसे क्या हो गया है हम लोग है ना तुम्हारे साथ, ऐसे मही रोते हर लड़की सुस्वाल जाने से पहले रोती है, तुम लोग सक्यो रो रहे हो पापा, माअ, और क्यूं रोला रहे हो इसे? रुख जाओ ना मामजी आप चलिए आप अब चलिए heck. आइए te सबीको लगो मामजी, हाईए, आप चलिए मैं देख लूँगा मैंने कहा ना आप भी मा असल में तुम्हारी कारण दोना शुरू हो गया पापा जरा बताओ मैं रेडी करके लिए आता हूँ ना अभी उसे के बरे में सोच रही हो उस सदमे से बहार आजाओ गुजरा हुआ कल भूल जाओ और आने वले कल के बरे में सोचो तुम जिस घर में जा रही हो प्यार सित्यान रखने वाला पती है कल से तुम्हारी नई जिन्दगी शुरू होगी मुझ पर भरुसा रखो तुम्ह दुम्हारे साथ जिन्दगी भर रहने ब़ला इंसान तुम्हारा साथ दे रहा है. अगर वो साथ नहीं देता तो बात समझ में आती है. तुम्हारे रोने के कारण अगर हम चिंतित हो जाये तो ठीक है. देखो, तुम रोरियों तो वो कितना चिंतित हो रहे हैं. मरने के लिए एक बड़ा कारण है तो काफी है प्रिया पर जीने के लिए एक इंसान का प्यार भी काफी होता है और तुम्हारे पास तो दो दो परिवार है बात को समझो प्रिया अगर तुम्हें कुछ हो गया तो अरे देखिये रोईये मत चुपो चाहिए देखो कितनी अच्छी लगए अरे देखे लड़की आने मा मेरे बेहन की शादी है मा ऐसे रहो कि तो कैसे चलेगा देखो मेहना कितनी सुन्दर लग रही है कि सुनो एक तीक आज की घुड़िया अंदाज था जुदा सुनो एक तीक आज की घुड़िया अंदाज था जुदा सब की प्यारी ती दुलारी उसके जैसा न कोई प्याज था जुदा था जुदा था जुदा था जुदा आख πिजा मत नहारा है नहारे नहार सिरे क एंत... नहारे जातों में एक जैरेमución को विदाई तक पहुचा दिया तुमने जैसा कहा है वैसे सब भूलकर हैपी रहने की कोशिश करूँगे पर मेरे साथ जो हुआ तुम खोश रहोगी ना जाओ प्रिया प्रिया जाओ जाओ प्रिया झाओ छोश छोश पाओ जाओ जाओ हुआ हुआ इंड तिंगार केम अपकें आप यह ए बाल लाद है इधर फरए अधर कार कि थेखना कि अधर तर क्वेकना अब आउट्वित मार तो अभना कि अभना इधर दें क्या वंक्या शॉट मार रहा है तो कि बड़ा देना हमें ठीक से मारना आउट कर इसको कि अज़ अरे मिश कर दिया यार यार या स्तंप का लेके जा रहे हो हम खेल रहे है ए अरे कि अ अरे कहा है अरे अरे कहर ये तो सक्कुल आ ये ने किर्गेते अरे आरादेर सूणार। अरियो है, और कहा है। से बोर में खेल ये जहिए ये हो माले किर्ण обязशने है केहा है, माले खाये अरी थेरे भरता सा discipline, आये जहीं कैंडने है ए गारे ऐ गारे इए हर गारे पी टूल ए गारे अग्री गारे एए है! होने विजू! का इसे पैक्चानता है? नेयीपता, भाई! ही jadi, यादागीया. अजया है? इस लड़के घरम प्रिया है ना बहाँ बैसे जानता हूं मुझे अच्छी लगती थी पर उसके अलावा और कुछ नहीं जानता हूं मैं सच कह रहा हूं मैं उसको अभी मिला भी नहीं बात भी नहीं कि मुझे छोड़ दो प्लीज सच में उसके अलावा अमारे कॉलिज का एक सीनियर था जो उसकी पीछे पड़ा था बोलता था वो उससे प्यार करता है एह कौने में तू क्यों मार रहा है कर तू कर रहा है क्या साय में तू कर रहा हूं झाल झाल अरे क्या चाहिए तुझे इसे पैचाना यह लड़की पैचाना क्या इसे कॉलेज में पीछे में पढ़ा था यह साही है लेकिन कितना भी ट्राइ करने के बावजूद यह ही पठी इसलिए मैंने इससे छोड़ दिया प्लेस पूजा छोड़ दो और एक लरका फेस्बुक पर उसे बहुत डिस्टरब करता था भाया गंदे गंदे मैसेज भेचता था उसे ब्लॉक करने बड़ दो बारा दूसरे अगाउंटसे मैसेज भेचता था है तेरा प्रोब्लम क्या है क्यों मार रहा हम लोगों लुट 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 हुआ आए! हुआ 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 यह लड़की को नहीं जानता है इस लड़की को पेचानता है इस लड़की का नाम प्रिया है आप तो बता दिया मैंने इस लड़की को मैंने मेसेज करना कपका बंद कर दिया सच बहुल सच तो कह रहा हूँ सच सच बता इतने ही पता है मुझे बहुरू सा करो सर एक मिनिट रुखो यह दखो मेरे एक भी मेसेज का रिपलाई नहीं किया इसलिए मैंने उसे मेसेज करना हमेशा किले बंद कर दिया मैं बिल्कुल सच कह रहा हूँ सर मेरे बात पर यकीन करो कुज पर इसलिए हूँ हर्षण अर्य बेटा यह क्या? इतना खुन कैसे क्या हुआ? तो इतना खुन बहुराया? और क्या कुछ नहीं हुआ? चलो एक के रहा हूँ ना? चुपचाप मेरे साच चलो तीन दिन के दवाई ले ले न ठीक हो जाएगा मैं अभी आता हूँ मा संभलकर हलो हलो हाँ बोलो निया सुनो ना अप्रीज रेंड शुरृती का बर्दे है सब लोग कह रहे हैं कि हम दोनों को आना जाए मैं आज नहीं आप आऊँ तुम चिली जाओ हे ऐसा क्यो मैं आज नहीं आप आँ किया आँ आ हूँ नहीं अभी तुम कहा हूँ? आउस्पिटल में हूँ आउस्पिटल में? क्या हूँआ? हाथ पर छोटी सी चोट लगे तो माँ टेंशन में ही बहुत हुआ मेरा नाम केटी है मम्मे बापा मुझे माफ कर दो मैंने कोई गलती नहीं की है ना मेरा कोई बॉइफरिंट ना मैं किसी किसा घुमी पर डॉक्तर ने कहा कि मैं प्रेग्नेंट हूं कैसे हुआ मुझे नहीं पता क्या करूं अब रास्ता समझ नहीं आ रहा है मेरे पास एक ही रास्ता है बेटा मा तो माँ इस लड़की को हमने अभी देखा पानी की बॉतल है है सर देना वो लड़की कैसे हुआ पहले प्यों मा पानी पीओ आराम से मम्मी पपा को मूह नहीं दिखा पाऊंगी किसी भी तरह मेरा एबॉर्शन करवा दो ऐसे डॉक्टर से उसे कहते में ने सुना था तुम्हारे साथ कोई होना चाहिए तभी मैं एबॉर्शन कर पाऊंगे ऐसे डॉक्टर कह रहे थी बच्चिया अगर ऐसे जान देने लगी तो हम जैसे माता पिता कैसे जिएंगे बेटा क्या होगा उनका जो अपने बच्चों को अपनी जान से भी ज्यादा प्यार करते है मैं क्या कहूं बेटियों का अच्छी तरह से पालन पोशन करना यह कोई मामुली बात नहीं है अगर हमारे साथ ऐसे मां अमारी प्रिया सोना है ऐसी परिस्थेती अभी आने नहीं देगी राइटर जी है क्या हाँ वो रहे नमस्ते सर सर मैं हूं कंगा बेठो बेटा पिता जी ने फोन किया था सारी फॉर्मलेटी फूरी हो गई है अभी पेपर आएगा तुमस पर साइन कर देना बाकी हम देख लेंगे ओकिस अरे चाय बोल रहे जबरदस्त है बिटा बहुत हासी आ रही है सर कल रात से मेरी बेटी लॉट करने ही आई है तोड़ा बीजी हूँ चार सो दो क्या है देख इसका कोट में इसे सब्मेट करने के लिए जा रहा हूं सर इनका देख लेते जरा सर मेरी बेटी का मिसिंग केस है इस टाइप के मिसिंग केस राइटर साब देखते हैं राइटर साब सर कल शाम से मेरी बेटी लापता है सर कल शाम से मेरी बेटी घर नहीं आई है अरे बाद सर, हमारी बेटी नहीं मिल रही है और आप मोबाइल में बिजी है तुम ज़रा रुको ये लीजिए आपकी बेटी का नाम आपकी बेटी का फोन नंबर आपके बेटी कौन से कॉलेज में पढ़ती है उसके कौन कौन से फ्रेंड्स हैं उनके नाम, उनके फोन नंबर, उनके अड्रेस इसमें सब लिख दीजिए इंक्वारी करेंगे, आपकी बेटी अगर मिल गई तो आपको इंफॉर्म करेंगे अहां ठीक दिया है सर थोड़ा जल्दी ढूने आपको ठीक से सुनाई नहीं देता क्या मेडम कहा ना आपकी लड़की मिल गई तो आपको इंफॉर्म करेंगे, बस वो बात नहीं है सर बता दिया है, वो लड़की है चलो, चलते हैं सर, जाए घास खाने वाला जानवर कम से कम दूद तो देता है सर रिश्वत लेकर उन्हें उनकी बेटी मिल जाएगी, ऐसा कम से कम भरोसा तो दे सकते थे ना यहीं आपके खर हुआ होता तो क्यों बेटा, सोशल रिस्पॉंसबिलिटी ले रहे हो पुलिस वाले के सामने बैठकर फिल्मी डायलोग मारने का मन कर रहा है हर इंसान से मैं पैसे ले रहा हूँ, मैं पैसे ले रहा हूँ बोल रहा हो लेकिन देने वाले के लिए तो कुछ नहीं बोला तुमने आजकल मिसिंग कमप्लेंट का मतलब है रोड पर जो पैमप्लेट बाटते हैं ना उससे भी ज्यादा चीप है आजकल जिसको देखो मिसिंग कमप्लेंट लेकर आता है चीप लोग यह देखो मिसिंग कमप्लेंट ऐसे रोड दस कमप्लेंट आते हैं यह पूरी फाइल देख लो कोई आता है मेरी कुतिया गुम गई कोई आता है मेरी बेटी गुम गई कोई आता है मेरा बेटा गुं गया ऐसी कंप्लेन लिखवाते हैं और हम लोग खाकी पहने हुए कवे की तरह काओ काओ करते हुए पूरी सिंसेरिटी के साथ गलियों में घुंते रहते हैं घुंते घुंते जब ठक जाते हैं तो सब को इंट फॉर्म करते रहते हैं फाइनली और फिर फोन पर जोर थोर से हस्ते हुए फोन कट कर देते हैं बेती वापस आई तो हमें नहीं बताना चाहिए कंप्लेन लिखवाना जरूरी समझते हैं बताना जरूरी नहीं समझते हैं बुद्धी हमें नहीं जनता को नहीं है हर इंसान हमें गलट ठेराता है एक और चाह सर, साइन जाए है यहां सब्सक्राइब नमें वान यहां वैलो मैं डिपार्टमेंट से कॉल रहा हूँ आ भोले सर आपके बेटी में इसे कंपलेंट दी थी नä क्या हुआ सर जी दिन में लड़की वापीस बारी और जिस कंपलेंट के रेम्न być ऐदि रुक जो भीया रुको ना प्लीज सर सर बेटा मेरी बेटी हॉस्पिटल में है वहां तक छोड़ दोगे क्या बढ़िए बैठो थैंक्स बेटा ओमनी हॉस्पिटल कि अरे कुछ नहीं है छोटा प्रॉब्लम है हाइपोग्लेसोमिय कहते है इसे ज्यादा फिकर करने की जरूद नहीं है बॉड़ी में शुगर लेवल जब कम हो जाता है या फिर सोडियम लेवल अचाना कम हो जाता है तब ऐसा होता है लड़की को अच्छी से हेल्दी खाना ख हमेशा डाइटिंग करती हो खाना नहीं खाती हो अब ही अभी अपने थोड़ी दिर पहले फोन किया था ना सर हाँ हाँ बूलिए हमारी बात नहीं हुपई और अपने फोन कट कर दिया था आपकी बेटी से में बात कर सकता हूं ठीक मैं जेता हूं हलो सर्ब उस दिन क्या हुस्पिटल में थी कौन सा हुस्पिटल प्रेडना हुस्पिटल सर नमस्ते सर आप मैं किर्थी के बारे में बात करने के लिए बैठो सर आपके बेटी कीरती पानी पीना चाहोगे एक लास पानी लाओ आपके बेटी के बारे में बात करने के लिए पहले पानी पीलो किर्थी की मौत से पहले तुम चले जाओ बेठा वो बात नहीं है सर मेरी बात क्या मेरी बेटी किसी के साथ गौंती थी और वो पेट से भी थी फिर उसने हमें दोका दिया यही कहना चाहते हो न तुम तुम से पहले यहां पुलीस आ कर गई उन्होंने भी यही कहा रोज सुबह मेरी नींद खुलते ही सब यही सवाल पूछते हैं रोड पे चलने वाला हर इनसान मुझसे यही सवाल पूछता है सुन सुन कर मेरे कान पख चुके हैं मैं दुखी हो चुका हूँ आखिर तुम यह सब क्यों जानना चाहते हो उसके बारे में जब तक हर इनसान तरह तरह की बाते नहीं बना लेगा तो नींद नहीं आएगी क्या यह क्या है सर यह मेरी बेटी की रिपोर्ट है जब तीन मेने पहले वो चक्कर खाकर गिर गई थी तब किसी ने उसे हॉस्पिटल में एड्मिट करवाया उसी से संबंधित रिपोर्ट है यह मा मैं जब युएस में था तब अप्रिया हॉस्पिटल में है ऐसा आपने कहा था क्या हुआ था पस बस बस देखो खाना ठीक से न खाने की वज़े से चक्करा कर गिर पड़ी वो तुम ठीक सिखाओ करेzung है जी मेहीं हाओ धिन मेने पहले कोई साधना नाम की लड़की यहाँ पर एडमिट होई थी एक मिनिट एड्मिट होई ती खिसे ने एड्मिट किया था एमर्जनसी में एड्मिट होई थी एमर्जनसी मतलब usually एम्बूलन्स लेकर आते हैं एम्बूलन्स के डिटेल्स दे सकते हो क्या आप पुलिस है क्या अंजी नहीं सौरी जी डिपार्टमेंट के अलावा हम बाहर वालों का इंफिर्मेशन नहीं देते हैं एक हटे पहले लक्षमी नाम की किसी लड़की को यहां एडमिट किया था एम्बूलेंस से लेकर आये थे एम्बूलेंस डिटेल्स आप कुछ दे सकती हैं सौरी सर, हम डिटेल्स नहीं बता सकते इअच वहने पहले मोनी का नाम की लड़की हैं यहां एडमिट वे थी? वण मिनिट फाइब मेंस अगो? यहाँ एम्जंस खेकर आये थे एम्बूलेंस बेकर यहाँ यहाँ कि यह बात सुन कल का दिन मुझे सही नहीं लग रहा है कली का दिन सही है कल सब के सब विसर्जन की जल्दी में रहेंगे कल एक मचली को पगड़ नहीं होगा मैं कि यह बोलो नहां मैं बाद में काल करूं किया अगर कुछ बात नहीं है तो क्यों मुझे इतनी बात नहीं है पर फोन कर दीओ नहीं वह ऐसा नहीं है इरी फ्रेंड शुटि है ना वह चकर आकर गिर गई उसे शॉस्पिटल लाए है उसे के बार में बात कर रही थी क्लियों कॉनसा छॉस्पिटल आल क्लियर टेक्निकल डिपार्टमेंट कहा है उस तरफ सर साई सार को जो भी इंफार्मिशन चाहिए दे दो ठीक है से करना सर थैंक्यू सर आपके अंबिलेंस कितनी है नौ है सर सब के ट्रेकर सेना है ओपन कीजिया एक यही पे बाकी सब रैनिंग में सर मौल के दूसरे तलफ समंदर है शेयर में हर जगा वी सर्जन की भीड है मेरे मुताबिक उनके पांच किलोमेटर से ज्यादा जाने के चांसेस नहीं है मौल से सब डैरेक्शन में पांच किलोमेटर का सर्कल बनाओ क्या सर मौल से सब डारेक्शन में एक पांच किलोमेटर का सरकल बनाओ ओके सर सर पांच रनिंग में है नेहा डारेक्शन बताओ ओके सुनो वो लोग दसपना से लेके जगदंबा जंक्शन की तरफ जा रही है ओके हाँ यही पर हूँ अबे एम्बूलेंस को क्यों रुखा रहा है कौन है तू अरे कौन है भाई नेहा शुरूती इसमें नहीं है अच्छा अभी अभी एक अम्बूलेंस ने सिटीपुरम जंक्शन क्रॉस किया है ओके ओके जा रहा हूँ सुनो सुनो संपत्विनाय टेंपल से लेफ ले लो और फ्लाय ओवर पे जाओ फ्लाय ओवर ओके वो तुम्हारे सामने ही है हाँ बस सौ मीटर की दूरी पर हैं जगा सौ मीटर की दूरी पर हाँ हाँ खोलो रुक जाओ निहा इसमें भी नहीं है मैडम रेल्वे सेशन के पास अच्छा रेल्वे सेशन की तरफ एक और अम्बूलेंस जा रही है निहा लेफ्ट या राइट लेफ, लेफ ले लो ओके वो तुम्हारे बहुत पास है अच्छा कौन है रदू निहा इसमें भी नहीं है आलिपुरम जंक्शन पोस्ट के पास एक अम्बूलेंस बहुत देर से रुकी हुई है थीक है मैं जा रहा हूँ थीक है मैं जा रहा हूँ निहा इसमें कोई भी नहीं है ओ भाई, कौन है तू मौल से लड़की बलाए वो कहा है कौन सी लड़की मेरा काड़ी खराब हो गया मैं कब से इधर ही हूँ लेसन, लेसन करो, रोजल की तरफ एक अ आम Kabulनस जा रही है ओड़ekt, जाराहूँ राइट ले लो राइट में वहां से स्ट्रेट जाओ यहां से लेफ्ट लेफ्ट ले लो लक्या वहां से स्ट्रेट जाब अरे, वाइव यहाँ पर डेड एंड है, कुछ तो सोचो, अपने पास टाइम नहीं है, अच्छा सुनो, एम्बिलन्स सिग्नल के पास रुकी है, फ्लीज मेक इट पास्ट, फिलीज मेक इट पास्ट, फिलीज जा रहा हूँ प्लीज में थाँ नहीं पास्ट, बुद भी में याँ रुकी है, भी में जास्ट, बुद भी में नहीं है, भी में वाँ रहा हूँ झाल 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 कि आपिलेंस वहां से आगे बढ़ रही है अरे रुको आपिलेंस से तुम आगे चले गए हो तुम आगे किसे चारौ हाँ तुम आगे चले गए हो तुम तुम तुमारे आगे कुछ पर झाल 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 अमधिलन समेरे लाइच आए छारी है, तुम हो इल भी नहीं रहे हो! मुख आए! मुख आए! अश्मर्दावा! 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 तो अजय बेंदो जैड़ पापी गो नष्ट करे यब दूख मारे पापी नाश करे खुरोगने दुरोगे भुमकिने ए मपीको दूकिने ए मपीको चूटी पॉदिध राग हार जूए्च भुगी लग ए आस्वाततामा मुलिम्हे conocer मुल्वensor हगा को ب ए़ बागी है जल बिक रखayım झाल झाल इस लड़की को जानता है बाल बता इस लड़की को उठाने वाला महीं हूं सर वैसे देने के बाद छोड़ने को कहा छोड़ दिया मैंने छोड़ने को कहा क्या? समंदर मा की किसम खातो सर और मज़े कुछी बता किसने छोड़ने को कहा? किसने? किसने? किसने बाल? किसने इसके पीछे किसका हाद है? किसका? किसने? नहाँ मैं अभी आतौम कर दो कि अज़िए बड़ी मचली है अध्यां दिका लो इसको भी काटेंगे आज इस नड़की को ठाने ओला मैं हूं सर पैसे देरे के बाद चोड़ने को कहा चोड़ दिया मैंने समंदर मांखी कसम खातो सर अज़ दॉक्तर साब दॉक्तर साब एक पोस्पोडम केसा है एमर्जनसी है देख लीजिए ना आफ्टर सिक्स प्रियम पोस्पोडम मैं नहीं करता है पता है ना आइम सॉरी सर फ्लीस सर थोड़ा अजनसी है फ्लीस सर जजज की बेटी है सर ओके लड़ी करो बोड़ीस गेट हैवियर आफ्टर देथ बोड़ीस गेवियर आफ्टर देख कि अवड़ीद कीज सर प्लीस में थेख़एंगा आफ्टर एफ्टर प्लीस सर खशाएंगा करिए आफ्टर थोड़ी की जजज़ आफ्टर बेके बेच्टर थाफ्टर प्लीस प्लीस जजड़ीस वे पुआए हुआनिos था सुपने एक न समय हुआने लाग डिए हुआने लागा। प्राश करेस्ट लागा जर एक समय के करेंदे चार लागा खार रेंगे Damn यह एक सुंग हुआ हुआ गए थोड़ा होती तो आए चल्दा थोड़ा होती तो आए क्या लाश के साथ इंसान की इच्छा पूरी होनी जरूरी है वो जिन्दा हो या लाश हो कुछ फरक नहीं पड़ता हावस पूरी होनी चाहिए है कुमार यह आगे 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 चलो अचलो यह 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 थे पवार अरे गदे के बच्चे आया हूं कह बिना जा जो रहा है तुम बोलोगे तो ही मैं लिखूँगा ना इतना बड़ इंसान जब जा रहे तो बोलने की क्या सुरूत है चाचा, लेख लो, जोजब, माधब, आँ जा रहा हूं, चाचा जी, ये सब क्या है, सब आने की बद करके जा रहे हैं, समुंदर हमारी मां के समान है, रोज सुबह सुबह उस मां पे विश्वास करके समुंदर में मचली पकड़ने जाते हैं, किसी दिन समुंदर मां अपने पसंदिदा इंसान को अपने गर्भ में छिपा लेती है, जिनकी जरूरत नहीं उन्हें समुंदर से बाहर फेकती है, हम मचलीयों को पकड़ सकते हैं, पर समुंदर की आन्धियों को पकड़ नहीं सकते न बेटा, इसलिए रोज कितने लोग आते जाते हैं, गिंती करते रह वैसे तुम कौन हो बेटा, मैं इलेक्शन सरवे से आया हूं चाचा, आपके यहां कितने लोग हैं पूरे, यहां कुल मिला कर 390 लोग रहते हैं, उन में से 207 लोग तो मचवारे ही हैं, तो फिर सभी लोग समंदर से आ गए हैं क्या, यह लो दादा, जो मसली आपने वांग क्या पता दादा, मैं समंदर के, उस तरफ गया था, वो दूसरी तरफ गया होंगे, मुझे कुछी की पता, ठीक है, पूरा 12 लोग आना चाहिए, यह लफंगे कब आएंगे, तुम्हे काम करो बेटा, कल सुबह सुबह ही आ जाना, और अपना काम कर लेना, चलता हूं बेट बोलिये दादाजी, वो, लड़की, नए रहने दो, आज का हो गया, बात वो नहीं है, हमारे लोगों को किसी ने अबुलेंस रोक कर मारा, ठीक है, घारा, उन लोगों को भी लेके आ, कौन हो बेटा तुम? सर, शिवशक्ती ट्रावल्स, पीछे वाली बिल्डिंग है, ओके सर, थैंक यू, चलो, यही है वो, नवस्ते मालिक, आप यह मारे भगवाने सर, आप कही कारान हमारे बच्चे कौनेंट स्कूल में पढ़ रहे हैं, हाँ, फार्स टाइम सभी मिलकर घर आए है, आओ, मिलकर खाना खाते हैं, अले, आपके साथ, नहीं सर, इतने दिन मेरे लिए महनत किया, मिलकर खाना भी नहीं खा सकते हैं गया, प्लीज, बैठो, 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 प्लीज, तुम भी, प्लीज, बीज, देता हूँ यह तुम लोग के लिए बनाया है खाओ कमाउन कमाउन खाओ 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 शर्माओ मद खाओ असल में क्या हुआ है मालूम नहीं सर उसको दबूर भैचेंद भी नहीं है जो और से आगे टक्कर मारा हां सर मैं समझ गया इनके साथ अच्छा रिष्टा बना के उन्हें मरवाना है क्या आप बिल्कुल चिंदा मत किजिए सर इस बार उसे छोड़ेंगे नहीं मार डालेंगे हाँ हाँ मार डालेंगे मार डालेंगे खाओ उसे मुझ तक पहुचने का जरिया यही लोग है इसलिए इन सब को खाने के बाद मार डालने का सोच रहा हूँ खालो खालो खाने के बाद ओ कम आन प्लीज खाओ अरे यह चिकन क्यों नहीं लिया खाओ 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 शर्माओ मत खब ऑज शर्माद खाओ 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 खब खब खुक खब खब खाओ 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 चाल आपसे लिए नहां पूँ हाँ बिर्देशों कर सकते लेगा कर आपसे लोगी लिए वह लोगी लेगा मुझा ये लेगा कि अज़ की और भी खुर खुष करें और भी भान्या का बड़ा shelf भड़ घर भुष कःड़े लोग समय झारर भी तरो करेंगे लोगी लोगा है अज़ कि इस पुर सुन्हार भी फिस पेल्खने है तर्जस करेंगे घ्टिस्क फेले लोगे प्नावे में कर दो दो कर दो कर दो कि देखा बहुत मेरे हाथों से अच्छा तु अपने हाथों से ही अपने आपको मार दे यह कितना बड़ा दरिंदा है भगवान सारे कौरूओं की कुरूरता से भी बढ़कर इसकी अकेले की कुरूरता है हे बगवान अरे वो मेरे मामा को बोट है उस पर मत बैट अरे उतर नीचे उतर रहा हूं ना इस तरकी को अटाने वाला माहिँ से अरे तु क्या कर रहा है ए छोटे यह बोट किसकी है यह यह मेरे मामा की बोट है उनका घर पता है कि ए तू हट चल इनको दिखा के आते है और किना दूर है और किना दूर है यहीं पर है भाईया मामी आपचे कोई मिलने आया है मैं एलक्षन सर्वे की तरफ से आया हूँ एक बार आप अपने पती को बुलाएंगी वो घर पे नहीं है दो दिन पहले मशली पकड़ने गए थे मेरे ख्याल से एक दो दिन में आ जाएंगे एक गलास पानी मिलेगा हां अंदर आये साब आये यह लीजे साब यह लीजे साब राज अमा हां रुक रुक आती हूं मैं आप बेटिये साब मैं आती हूं मैं गड़ी हूं मैं भाए खोगए। हाओ ंगत कर दोऄ बेहन घर पर आई है रा देख रहे हैं तुम्हारी तेरे संग भीती रातें जी हसी लम्हे तेरे संग की जो बातें भुने हसी सपने दिल में वो रख लिए लम्हे वो प्यार के बंधन है ये खुशियों भरा तेरी रक्षा करूँ मैं सदा मेरी दूआ साथ रहे तेरे साथ रहे मेरी दूआ सासुमा ये कितना क्यूट लग रहा ना इस फोटो में प्रिया जब पैदा हुई थी तब लिया था ये फोटो प्रिया को उसकी पिता से पहले और कोई नहीं देखे इसके लिए दर्वाजा बंध करके पिता के आने तक वही पर खड़ा था वो अब आने से पले डोर नौक करके आ सकती थी नहीं हमारे बीच पे फॉर्मालिटी से ये मुझे पता ही नहीं था सॉरी मेठो मैंने जो गिफ्ट दिया वो पसंद आया देखा निया बहुत बढ़ी है जूट उनसे बोलो जो तुम्हें जानते नहीं है उनसे नहीं जो तुम्हें जानते हैं अब वह मैं बेजी था इसलिए देखानी नहीं देखा तो नहीं बोला चाहिये था देखा ऐसा जूट की बोला नेहा वही तो कह रहा हूं कुछ काम था इसलिए नहीं देखा हूं यें अभी देख लेता हूं लाओ अरे इसलिए परिख गिए कर striking क्यो यो इतना बिहेव कर करते हो अब ही फोन करते हूं इसा कहके गुस्से में फोन करते हूं बहन की शादी के बाद अपनी ही शादी होगी मेरे घर्वालों को क्यों मनाया तुमने उड़े, आखिर पुछ तो बोलो तुम, मेरी हालत तुम्हें समझ में आ रही है, तुम्हारी भी तो बहन है न, अगर उसके साथ कीसीने ऐसा ही किया होता तो तुम क्या बताओ मैं तुम्हें, शादी से दो दिन पहले मेरी बेहन मरने जा रही थी, यह बताओ तुम्हे, शादी से पहले वो प्रेगनेट हुई, वो काउ नहीं यह पता नहीं, यह बताओ मैं तुम्हें, कुछ, कुछ बातें प्यार करने वाली लड़की से ही नहीं, खुद की मा के साथ भी शेर नहीं कर सकते मेरे हाथों से मैंने प्रिया का अबाउशन करवाया माउच से भी बड़ी ससा है वो, अरे उस पर जो गुस्सा है वो मैं किसे बताओ उसके खुश रहने के लिए मुझे चुप रहना पड़ा और तुम मुझसे पूछ रही हो, बताओ मैं किसे बताओ, किसे बताओ खुश या में हर पर डूबी रहे चुना सके तुझे कोई गम मेरी कमीना महसुस हो, तुझको मेरी बेहना मेरी दूआ साथ रहे तेरे साथ रहे मेरी दूआ मेरी दूआ साथ रहे साथ रहे मेरी दूआ याया आरी में स्टार्ट हो जाएगा दी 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 सुनो ना आजा बहुत अच्छे लग रहे हो तेंक यू पर आपने जो दूआ लगा है वो बिल्कुल अच्छा नहीं है आपके लिए मेरे पास अच्छा दियो है ये लीजे अच्छा है 200 की है दी दी पर मेरे पास तो 500 का नोट है मेरे पास छोटे नहीं है दी दी थम रख लग थैंक्स दी दी प्रमुक व्यापारी व्योंकेश रगुपती राजू प्रभावति की बेटी सौम्या का अपरन हो चुका है पुलिस का मानना है कि ये व्यापार में हो रहे जगडे की कारण हुआ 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 एक बर न्यूस देख लो शहर के कमिशनर राजना ठाकूर खुद इस केस की तहकीकार कर रहे हैं शहर क्या जिंदगी है क्रोडो रुपे का खरुचा करके बंगला बनाता है और एक कप कॉफी भी नहीं पलाता है अशे बच्चों का ध्यान रखेंगे तो बच्चे भागेंगे नहीं तो और क्या करेंगे बाई एक चाय देना एता हूं क्यों भाई इस इस अधिशन गुछ से महीं क्या बदाओ भाई लड़की को गुम हुए छे घंटे हुए इतनी देर के बाद कंपलेंट कर रहे हैं छे घंटे में तो लोग बारदेश चले जाते हैं इतनी तो समझ वनी चाहिए बैसे तो हमारे ओफिसर को सुनी चाहिए हमेशा पैस वालों की नहीं सुननी चाहिए हमारी तो सुनती नहीं एक दम उचल जाते हैं जाए पीने तक का टाइम नहीं है यह कोई काम है इससे तो अच्छा घर जमाई बन जाता है है यह एलो नहा तुम मैं सौम्या की फ्रेंड हूँ अंकल आंटी कहा है उपर जाओ वही होंगे ओके अंकल बेटा एक मिनिट आप आंटी ने सुबह से कुछ नहीं खाया बेटा ट्राइटू फीड हर संफिंग ओके आंटी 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 सुनो मैं उस लड़की के रूम में हां गट वो लड़की कौन सा फोन इस्तेमाल करते हैं मुझे किससे पता होगा बेट के बगल के सॉकेट में किसी ना किसी कंपनी का चार्जर होगा देखो हां दिखाई दिया एक मिनिट उसके पास आइफोन है आइफोन यूजर सभी उनके बैककप के लिए लैपटॉप या फिर आइपड में वो आइकलाओड में लिंक करते हैं वहां पर है क्या देखो हां यहां पे लैपटॉप है उपन करो एक बड़ पासवर्ट मांग रहा है ऌशवर्ट-पासवर्ट-पासवर्ट अब बगल में क्या रखा है डॉल्स, पेंस के माधपिधा के साथ वाले फोटो लेकिन मा की साथ फो तो ज्यादा है मा के साथ ज्यादा पूटो है प्रभावती की बेटी सौमया का अपराशुका है उनकी मा का नाम प्रभाउती है, प्रभाउती टाइप करो यह रॉंग पासवर्ड बता रहा है 5004 ट्राइ करो यह शौर? मुझे क्या पता, उसके कार का नंबर है 5004 यह भी रॉंग पासवर्ड है आपके बेटी की पॉर्सनल चीजने जेक करनी है शान्ती हाँ साब इन्हें सोमया के कमरे में ले जाओ थैंक्यू सार चलिये साब यह भी रॉंग पासवर्ड है एक मिनिट लाइन में रो इंस्टाग्राम जस्टिन ट्राइ करो जस्टिन जस्टिन ट्राइ करो हाँ ओपन हो गया यस अब सारी इंफॉमेशन मुझे जल्दी से फॉर्वर्ड करो उस तरह के साब ज्टिन ट्राइ पर आपके जल्दी सौम्या के बारे में कुछ पता चला नहीं मेडम इंविस्टिगेशन चालो है उनके चीज़ें थोड़ी चेक करनी है या तेंक्यू मेंडम हेई बेबी, कितना समय, कहा हो तुम और आते समय रेड बुल लाना मत भूलना आपका कंट्रोल लूँ का है उधर सर वो फर्स कैमरा उपन करो हाँ, ओके सर सेकंड खोलो पार्किंग का कैमरा उपन करो हाँ, करता हूं, सर लड़की यहीं से भार गई है पर अमें ठीक से देख देख दो CCTV फूटेज ये बार चेक करनी है आप को न हो? मैं मेडिया, उनके साथ आया हूं ऐसे हाँ, चली मिरे साथ ठीक है जरा ये कैमरा उपन करना ओके सर, ये देखो जरा ये कैमरा उपन करना जरूर रुको जूम करना ये लड़का कौन है? ये ये ही सिगनल के पास फूल बेसता है तैंक्यू ये लड़की को देखा है? हाँ, देखा भईया, इसे मैंने स्प्रे भी बेचा तुम स्प्रे भी बेचते हो? नहीं भईया, उस दिन उस चाचा जी ने कहाता इसलिए बेचा अरे बेका, जरा यहां ना क्या हुआ चाचा? मेरा सीर घुम रहा है ये इस्प्रे बेच सकते हो क्या? तुझे मैं पचास रुपे देता हूँ ठीक है दो पर सकते हैं यहीं डेके यहां यहीं है भईया ठीक से याद करके बोल, यहीं है क्या? यहीं है भईया मुझे ठीक से याद है वो चाहग फेकने वाला और इस ना क्या संबंध है यह मिला तो समचो पृठा मिल गया च्चा जी क्या हुआ? बेटा उसी दिन बताया था ना मैंने और बारह लोग आने वाले थे सभी लोग तो आ गए लेकिन ड्रवी, चंदू, डेविड, आर्या आए ही नहीं हफ्ता भर बीट गया और उनके आने की उम्मीद भी नहीं लग रही इसलिए सभी औरतें रो रही है आज की दिल देला देने वाली खबर, सौमया नाम की लड़की का अपरन हुआ था और आज इसकी लाश मिली है अपरादी में लाश को पुलिस टेशन के आगे ही ठेक कर शहर को हिला के रख दिया है पुलिस टेशन के सामने ही लाश को फेक ना ये को छूटी बात है क्या बाहर मामला कितना गरा में देखो आँ बहुत करम है इसलिए थंडा उने से पहले जल्दी पी ले प्रमु प्यापारी ग्योंके श्रेभुपती राजू प्रभावति की बेटी सौम्या का अपरन हो चुका है पुलिस का मानना है कि ये व्यापार में हो रहे जगडे की कारण हुआ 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 ए तुझे ड्रक्स की आदत है क्या अर्यू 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 ड्रुख एडिक पूछ रहु हुए तुझे है तुझे ही पूछ रहा हुए ड्रग्स लिया था के तुने है अलो फोट है क्या कर रही शीज़ अट्रॉग एडिक्स को नॉर्मल डोस देते तो काफी नहीं है इसलिए वो होश में आ गई इसने मुझे देख लिया अगर में भार गया तो में फखड़ा जाओंगा मुझे जेल नहीं जाना मुझे जेल नहीं जाना I need to kill her I need to kill her इसे मेरे बारे में पता चल गया है इसे जिन्दा नहीं छोड़ सकता तो इसे छोड़ दू क्या इसे छोड़ने का मतलब एड्रेस डोर नुमर के साथ दे दिया समझो इस लड़की को अगर मार दिया तो प्राबलम हो जाएगी छोड़ दूँगा तो यही भार जाने के बाद और बड़ा प्राबलम खड़ी कर देगी तू जल्दवाजी मत कर सोच दे अफरन करना गलत नहीं है सबू छोड़ना गलत है इसे लिए इसे छोड़ूँगा नहीं टुष Monta मैं जो कहरा हूं, तुझे समस्झ में नहीं होना मैं जो गहरा हूं, तुझे समझ में नहीं होना कै तुझे अल्रड़ी कहा राक्षसावर्भगवान को जिन आखोने देखा उसे और कुछ देखने का हाँ नहीं .इद, पकड़ा जायेगा पकड़ा नहीं जाओंगा कहा ना? कौन हो तुम? बात कर रहा हो समझा? श्ष। श्ष। शट अब तुने बहुत बड़ी गालती कर दी इतने दिनों से लड़कियों को लाकर तेरी जरूरत पुरी होने के बाद उने हॉस्पिटल में छोड़ देते थे जिन्दा रहती थी इसले किसी को कुछ पता नहीं चलता था अगर ये लड़की नहीं मिली तो पुलिस अलर्ट हो जाएगी अब इस लाश का क्या करोगे? सिटी के कमिशनर इस समय इस केज की तहकीकात कर रहे हैं दादा जा है मिटा इस लाश को ले जाकर पुली स्टेशन के सामने फेगे पुली स्टेशन के आगे अब वो घर को ढूंडते वह यहां जाएगे येस मैं आपका फोन बहुत टाइम से ट्राई कर रहा था लगने रहा था ओ सॉरी मैंने फोन नहीं देखा आपको न्यूस पता ही होगा बॉम देवा रगुबती राजु की बेटी को मार कर पुली स्टेशन के आगे फेग दिया गया उसकी बॉडी को आपको ही अटॉपसी करना होगा ओ, ओके आप चलिए, मैं आता हूँ ओके, थेंक्यू डॉक्टर मनोज कुमार मरने वाले को बचाने के लिए इस शहर में सौ हॉस्पिटल है पर मरने के बाद भले वो सीम हो या सीम का बेटा हो उसके लाश को मेरे पास ही लाया जाता है मेरे पूरे करियर में एक बोड़ी का उट आपसी करते वक्त फर्स टाइम मेरे हाथ काप रहे थे एक बड़े रोड से सर पर मार, मार के उसका अफसार बुरी तरब बुड़ दिया मार के लाश को पुलिस टेशन के सामने ही फेग दिया मतलब लुक अफसे ब्लड़ी कॉंफिदेंस उसे किसीने पकड़ नहीं इसलिए खुला चैलेंज कर रहा है आई रेक्वेस्ट अल्द पुलिस तो फांद इमेडिएटली पुलिस दिपार्मेंट को हंड्रेट पसंद मेरा सपोर्ट रहेगा फ्यूचर में ऐसा कभी भी कुछ हो जाता है तो मेरे पास ही आना आई डीपिस कंडोलेंस तो हर पैरेंस आई आइम सू सॉरी तुम्हे मुभारक हो तुम्हे मुभारक हो यू और ऑफिशिली इंसेन नाव उस लड़की को इसी भी तरह नहाई मिलना चाहिए यह गुम हुई लड़किया साथना, कृती, सौम्या इन में से हमारी प्रिया भी थी ऐसे कितनी सारी लड़कियां हमेशा गुम हो रही है असल में बात यह है कि इन में से किसी एक कभी प्रोफेशनली या फिर परसनल कोई भी कॉन्टैक्ट नहीं है वो लड़की को सिलेट करने के लिए भी पैटन फॉलो नहीं कर रहा है वांबे कॉलिर में गुम होने वाली क्यूर्थी उसे कहीं गजवा का हॉस्पिटल में भरती करवाया गया सिता मदारा में गुम होने वाली साधना को पास के इसा का थोटा में भरती करवाया मिंडी में गुम हो जाने वाली लड़की संजाना को दुबारस से मिंडी में परती करवाया कृष्णामूर्थी हॉस्पिटल में यह सब एड्मिट होई थी एक ही रीजन से हाइपोग्लेसीमिया मतलब शुगर लेवल्स टाउन होकर विदिन नो टाइम बॉड्य डी हाइड्रेट होकर चक्करा कर गीर जाना एक या दो लड़किया इस प्रॉब्लम से एड्मिट होती तो में इतना ध्यान नहीं देता पर एड्मिट होई हर लड़की इसी रीजन से एड्मिट होई है और तब मेरा इस विशे पर ज्यादा ध्यान गया और देन आ स्टार्टे रिसरचिंग फॉडिस हाइपोगलेसीमिया को अननैचरली भी अटाइक कह सकते हैं एल एक्स्प्लेन यू 1960 में रॉबर्ट डिसोज असाइंटिस ने हाइपोमिसीन की खोच की उसके खोच करने का मेंद रिजन था एक इंसान का वेट कम होने के लिए ये ड्रक्स लेने के बाद इंसान की बॉड़ी डिहाइडरिशन होना शुरू हो जाती है तब ही वो बॉड़ी के साथ एक घंटे वरकाउट करेगा इस ड्रको प्रोफेशनल सर्विलन्स के बिना लेना इल्लीगल कहकर बंद कर दिया जहां जाओं वहारास्ता बंद पड़ा था एक दूसरे से संबन ना रखने वाले इंसान मचली पकड़ने वाले मचवारे शकुनी के जैसा एक बुठा ये सब के वाले एक नाटटक के पात रहे है इन सब को एक ही स्टेज में खिलाने वाला निरिदेशक कौन है टोटली कन्फ्यूस्ट हूँ मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है तुम्हें क्या साक्षात अरजुन के आने के बाद भी उसे समझ में ना आया ऐसा चक्रिवियो सेट किया है पर उसे ना समझने वाला विशह यह है कि उसे ढूडने वाला कोई अरजुन नहीं है बलकि पुरुक्षेत्र को अपने हाथ से घुमाने वाला श्वत्थामा है असल में हमें सारे मिलने वाले लोग सच कहरें इस बात की क्या गैरंटी है मैंने उनकी बात सुनकर भरुसा नहीं किया है नहा आखे उनकी आखे जूट नहीं कह सकती हमारे प्रदेश की राजधानी वाले इस शहर में फिर से एक हाथा हुआ है शहर के बीचो बीच होने वाले वाईजर सेंटर मॉल में कुछ लोगों ने संद्या नाम की लड़की का अपरण कर लिया था और ख़बर ये है कि सर कौन है आप मुझे आपका CCTV फुटेज देखना है सॉरी सर इट्स कॉन्फिडेंशियल आपको नहीं दिखा सकते दस हजार सर ग्याता बजी मेरी शिफ्ट खत्प हो जाती है आप तस मिनिट पहले आजाओ मैं दिखा दूँगा हलो हलो नहां फोटो आगिया क्या आगिया ओके और जैसा कहता हूं वेसा करो इसा क्यों मैं जैसा कह रहा हूं वो करो सेकंड फ्लोर ओपन करो रुगो रुगो इस लड़की को फॉलो करो ठीक है सर नेक्स्ट रुगो रुगो पॉस करो जून करो उस बुटे को फॉलो करो उस बुटे को फॉलो करो सर वहां पर कोई कैमरा नहीं है कैसे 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 बैक ओके सर बैक करो और बैक और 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 ओके सर रोख जो उसे फॉलो करो फॉसे फॉलो करो फॉस्ट फॉलोर फॉस्ट फॉलोर यहां पर कैमरा नहीं है सर कार पार्किंग पार्किंग मैं पॉस करो शिवा शेक्ती ट्रेबल्स शिवा शेक्ती ट्रेबल्स शिवा श्टैवलो शिवा शेक्ती ट्रेबल्स शिवा शेक्ती ट्रेबल्स परेशावावला बेटिंग थेंक यू इस्क्यूज में आप दोक्टर मनुष कुमार है ना? येस आपने सौमय का पोस्टमॉटम किया था था ना? ये उस केस के बरे मुझे कुछ इंफॉरमेशन चाहिए अप पुलिस में है क्या? नाइ सर पर मुझे है नाम के ड्रक्स के बरे में छोटे इंफॉरमेशन चाहिए ओके लेट में मेक अ कॉफी फो यू कम इंसाइड सेर अल गद अ कॉफी सर हमारे शहर में जो किड्नैप हो रहे हैं और हाइपोमेशन नाम के ड्रक्स का कोई संबंध है ऐसा मुझे लग रहा है सर उस दिन आपने सौमे की बॉड़ी का पोस्टमाटम किया था इस ड्रक्स से संबंध है थे कोई ट्रेसस मेले थे आपको? कॉफी पीते वे बात करते है हम सेट कौन है वो? पागल है महरने के लिए खुदी आया है पहले से कह रहा था ना अब क्या करोगे एक्सक्यूज मी सर यह मेरे दादाची है दो दिन से दिखाई नी दिये है घरवाले बहुत टेंशन में है सुनो बोलू निहा मैंने पुलिस्टेशन में कंप्लेंट कर दी है ओके गुड नेक्स प्लान क्या है मैं बताओं निहा सुनो कोई पुलिस्टेशन के सामने ट्रेटोणी भेकर चला गया है उनने देखा क्या नहीं तुम अजर्टी उने फॉलो करो मैं आ रहाँ हाँ ओके कॉफी मतलब अजर्टी पॉलो कर रहा है तुम टेंशन मतलो जैसा क्याता हूं ऐसा करोगा ठीक है बेटा अब कहा हो अब कहा हो एबीप रोट से उश्या जंक्शन की तरफ जा रहा हूं बेटा उधर से लेफ ले लो ठीक है बेटा सुनो उन्होंने उश्या जंक्शन से लेफ ले लिया है ठीक, नेहा आप कहा पुछए और पर हूं बेटा चैनला है बलो नेहा रामनेदर जंक्शन की तरफ जा रहा है अलब ढू इब अभी पॉर्ट पे एंटर किया है पॱ्ट प्रश्टाइब नेहा, उसे कोई गाइड कर राहा है, तो मुझे के अरजन्टी वहा से चली जाओ, क्या हुआ? कोई ट्राप कर रहा है, क्या? मैं नहीं हो आथादा तूम इस मेपसो, लेकिन मैं जैसा के रहा हूं में जप्रोड़ो नेहा पोड के तरफ आ आ बेस्ट्रक को फॉलो कर कि अगला हो गया बट interacts second अभी राइट ले ना मिलेगा겠ak स्ट्रैट आजा स्ट्रीट आजा आरहो बटा सास्त, फेस्त आरहो बटा स्टाप तरहुत है भी टा बटा वह मेरे सामने से अरा है बटा वह सामने आगया सामने आग्या बिटा पेटा बेठा बुझे बचा लो बैटा जैजलो बेटा मुझे बचालो बेठा बोड़ वो मेरे प्रास आगया मुझे बरादर गाया प्राप्स अप्राप्स याहा है थे कारनमर किसकायल पता है यह तो डोक्टर मनुच कुमार कार इस सर कर दो कर दो कर दो दो कर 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 दो अपार में लगता हुआ। वेलकम डॉक्टर मनोज कुमार सफेद कोट में बहुत अच्छा खेल खेलते हो आखिर पकड़े गए पापा कह रहा था ना नेरी बात माना क्या पापा नेरी बात माना क्या पस दुबारा नहीं करूंगा पापा सॉरी पापा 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 पाप पर पर चौड़ बेटा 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 शांत हो जाओ वो छोटा बच्चा है अंजाने में किया होगा उसे माप कर दो बेटा आपको जो नुक्सान होगा वो पैसे से नहीं चुका सकते बेट अगर ये बात बाहर किसी को पता चल गई तो वो कभी भी डॉक्टर नहीं बन पाएगा प्लीज दया करके बाहर किसी को मत पता ना मना मत कीजिएगा प्लीज मारा इसलिए दुख हो रहा है नहीं दर्द हो रहा है एक बात याद रखो अनजाने में किया तो गलती है और सब जानते हुए भी करना निर्भैता होता है कितना भी महान इंसान हो जो गलती की है वो किसी को पता नहीं चलता पकड़ा नहीं जाता तब तक ही लोग उसकी इज़त करते हैं इसलिए गलती पता होने वाले इन दोनों को कितना पता है आपके साथ मार दिया जैसे आपने काया थाना मैंने बिल्कुल वैसे ही किया पापा हाँ डादा डादा अज जाने में क्या दादा प्लीज दादा किसी को मत बता ना दादा तुमने अगर किसी को बताया तो मैं तुमें भी मार दूगा दादा आप आप आफ भाज आओ जाऊगे दादा, प्लीज, किसी बमदा न अब्ल। प्लीज न अपके होना आप मेराधा रहें उनकल दिधा होना, प्लीज, दादा, प्लीज तुने उन लोगों को क्यो माऊढ डालताक wydaje दादा, वो लड़की के साथ जब मैं ऐसा कर रहा था, तो उसने मुझे देखा. इसलिए उसने अपनी मा को जा के बताया. उसने अगर देखा ही नहीं होता, तो कुछ गड़बर नहीं होती ना, दादा. सबी लोग आप जिसे देखके भी अंजान नहीं बनते ना, दादा? पापा, पापा, क्या कर रहा है मैं बागल कहीं के? पापा, पापा, उसने तेखके के लिए नहीं के लिए्टी जादा, पाप के लिए्टी व्टी लोग का भी य। कि लिए कि एए नह कि एा नह वम करेज दूएर। पुटив स्वार दॉए्ट हुआ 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 है हुआ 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 है रुका रुका यह सब तुम किसके लिए कर रहे हो मुझे पता नहीं पर लड़कियों को उटा कर ले कराना उन्हें हरास करना यह सब हमारे पुरानों में है यह सब पौराने खताओं में है चलता आ रहा है यह गलत है तो कैसे और पुरान में यह भी कहा गया है कि लड़कियों से खिलवाड किया तो बहले ही दस्सर वाला हो या निन्यान्वे भाई वाला हो सजा तो जरूर मिलती है और यही होता आ रहा है हुँँँग हाँ हाई हाई... पाबाबा.. बेटा किदर हो भूर बाहर हो। बुलिया ना जल्दी घर आजाओ। क्या हुआ बाबा.. तेरी बहन को किसी का फोन आया था घर आकर तोड़ फोड करने की धमकी दे रहा है जल्दी सिखर आ जाओ। बेटा.. कौन हे ओ पाबा.. बाबा किसने आपको फोन किया कोई बात क्यों नहीं कर रहा है प्रिया क्या हुआ कोई बात क्यों नहीं कर रहा है कोई और नहीं तुम्हारा बहां जा क्या कहां कर दो कर दो भूमी भूमी जैसे मा भी होती है बहुत सारी कठिनाईयों को सहती है बहुत सारा भार उठा लेती है और दुनिया में मर्द बस उस पर अपना हग चताते हैं कभी उसकी तरह सहे कर दो दिखाओ मर्दों की सारी मर्दान की भार निकल जाएगी वो अपना अस्तित्व भूल जाएंगे भूमी को बचाने के लिए हर खर में एक पेड़ूगाने के लिए कहा गया है पर मा के समान लड़कियों को बचाने के लिए कौन सा पेड़ूगा ना होगा कर दो